नमस्कार मित्रों मैं आपका अपना आपका अजीज आपका कमल नंदलाल और मैं लेकर आँँ आप सभी के लिए पंजाब केसरी के नई यूट्यूब चैनल कुंडिली टीवी का खास शो आपका राशिफली इस शो के जरीए मैं रोज आपको आपके भविश्य से जुड़ी सटीक जानकारी देनी के कोशिश करता हूँ आज किस की किसमत का सितारा चंकेगा आज क्या है आपका लखी नंबर क्या है आपका लखी कलर आज आज किस का दिन बन जाएगा सुहाना और किसकी जीत होगी पकी और भी बहुत कुछ है आज तो आईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का और सबसे पहले बात करेंगे मेश राशिकी मेश यानि कि एडीज आज आपको बिजनस से जुड़े काम के लिए बाहर जाना पड़ सकता है लेकिन काम में सफलता जरूर मिलेगी बच्चों की फ्यूचर प्लानिंग करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है परिवार वालों के साथ समय जरूर बिताएं उन्हें समय जरूर दें घर में कोई महमान भी दस्तक दे सकता है आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है एट बात करेंगे दूसरी राशी वरिश की यानि की टॉरस की आज लाइफ पार्टनर से कुछ कीमती गिफ्ट मिल सकता है तो हो यह नहीं आपकी बल्ले बल्ले शाम को लव मेट के साथ डेट पर भी जा सकते हैं मन में हैपिनेस बनी रहेगी आपकी किसमत का सितारा आज बुलंद रहेगा कोई मन चाही इच्छा आज पूरी हो सकती है शत्रू आपके लिए कोई परिशानी खड़ी कर सकते हैं डट कर सामना करें उनका जीत आपको जरूर हासल होगी तो आज के लिए आपका लखी कलर है मरून और लके नमबर है सेवन तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तीसरी राशी मिथुन यानि जमिना आए की आज आप सफलता की नई सीड़ी पर पैर रखकर आगे बढ़ते जाएंगे मिथुन राशी वारों शेर बजार के वियापारियों के लिए आज का दिन जेस्ट परफेक्ट है आफिस में आपके पॉजिटर नेचर की आज तारीफ ही तारीफ होगी किसी सोशल वर्क में बढ़ चड़कर हिस्सा लेंगे पैनेंशल कंडिशन पहले से बहतर होगी आज नई गाड़ी खरीदने का अगर आपका विचार बन रहा है तो मौका बहुत अच्छा है जल्दी ही गाड़ी घर ला सकते हैं आप आज के लिए आपका लखी कलर है और यह जो लखी नंबर है टू चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं चौथी राशी करकी यानि कैंसर सा कैंसेरियन्स आज धन के लेंदेन के मामले में थोड़ी सावधानी जरूर बढ़ते हैं आप से कोई दोखा धड़ी कर सकता है सतर रहें अपनी भेहन से मन की बात जरूर कहें उनसे सुझहाव लेकर ही काम में आगे के बढ़ें लाइफ पार्टनर के साथ कुछ पल जरूर बिताएं मांगले कामों में जमापुन जी घर्च कर सकते हैं आप आफिस में बहुत से भी आज तारीफ ही तारीफ मिल सकती है कुल मिलाकर दिन बहुत अच्छा है आज के लिए आज के लिए आपका लखी कलर है पीच और लखी नंबर है टू बात करेंगे पांचवी राशी सिंग की यानि लियो सो लियन्स आज आज आप बहुत पावफ़ फिबमस से उस करेंगे आज आप अपने नेचर की वज़े से दूसरों के अपनी और अट्रैक्ट कर सकते हैं अपने मन में जो आपने ठान लिया है वो करके ही मानेंगे आज आप विदेश जाने के योग भी बन रहे हैं बच्चों की तरफ से कोई सर्प्राइज गिफ्ट भी मिल सकता है जिसे दिन भर की टेंशन बस ख़तम हो सकती है इस राशी की लड़कियां जो हैं जो फीमेल से हैं दोस्तों के साथ आज आज आउटिंग पर जा सकती है आज के लिए आपका लगी कलर है पिंक और लगी नंबर है नाइन बात करेंगे कन्या यानि की वर्गो की आज कन्या राशी वलों अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से नभा पाएंगे आप परिवार में चल रही टेंशन जो हैं वो आसानी से खतम हो सकती है माता पता से किसी बात को लेकर आज विवाद हो सकता है थोड़ा पॉलाइट रहें माता पता के पती आदा जरूर रखें आज अपने एहंकार पर थोड़ा अंकुष जरूर लगाएं नियंतरन रखें आज इधर उदर के तरक वितरक से बचेंगे तो फाइदे में रहेंगे इस राशी की जो वुमिन है उनको अपने जीवन साथी से आज गिफ्ट मिल सकता है आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है फाइद बात करेंगे साथवी राशी तुला की यानि की लिबरा की आज लिबरंस आप किसी खास यात्रा पर जाने वाले हैं जिसका आपको कई दुनों से इंतजार था आज इस राशी की लीडीज को गिफ्ट में कपड़े मिल सकते हैं जो लोग ब्यूटी और हिल्थ के लिए बिजनिस में हैं वो आज कोई सेमिनार प्लान कर सकते हैं जिसमें अच्छी सक्सेस मिल सकती है आपको आज अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात भी हो सकती है जिनकी सलह आपके जीवन में बहुत बहुत एहमियत रखेगी आज के लिए आपका लखी कलर है पूपल लखी नंबर है शिक्स बात करेंगे स्कॉर्पियो यानि के वरिश्चिक राशी की सो स्कॉर्पियंस आज पूरे दिन आपकी परसनलिटी बेहद बेहद एफेक्टिव रहेगी इससे आपके काम में भी बहुत अंतर पड़ेगा लोग आपकी तारीफ करेंगे तारीफ के पुल बानेंगे आज आपके आफिस में प्रमोशन मिलने के भी चांसे से हैं स्टूडेंस पढ़ाई में मन लगा कर पढ़ाई करेंगे तो सफलता आज जरूर मिलेगी स्टूडेंस को आज किस्मत के सितारे बुलंद होंगे आज आप रोमेंटिक मूड में रहेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लू और लखी नंबर है थ्री अब बात करेंगे सजिटेरियंस यानि धनूराशी वालों की धनूराशी वालों आज पूरा दिन आप रिलेक्स मूड में रहेंगे हर काम को बड़ी ही कुशलता पूरोग नप्टा सकते हैं प्लानिंग भी कर सकते हैं जीवन साथी के साथ आज शौपिंग बर भी जा सकते हैं भगवान शंकर को जल चड़ाएं उमीद से बहुत अच्छा फल मिलेगा हर हर महादे बस बोलते जाईए और जल चड़ाते जाईए आज आपका इनर सेंस आपका सिक्स्थ सेंस बहुत ही शार्प रहेगा पैशन इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नमबर है त्री अब बात करेंगे दस्वी राशी मकर की यानि की केप्री खौन आज केप्री आपकी राजने तेक पहुंच बहुत बढ़ जाएगी बच्चों के सामान के खरेदारी भी करेंगे आज आज आप किसी सामाज काम में भी हिस्सा दे सकते हैं समाज में आपका रुतबा बहुत बढ़ जाएगा आज पुराने दोस्तों से आज मुलाकात का दिन है जीवन साथी के साथ लॉंग ड्राई पर भी जा सकते हैं और सिंगल्स लर मेट के साथ आज लॉंग ड्राई पर जा सकते हैं आज पूरा दिन आपका बहुत बहुत हैपी हैपी रहने वाला है लेकिन बिजनस पार्टनर से कुछ पड़ेशानी खड़ी हो सकती है इसलिए आपको मैं सलहा देता हूँ थोड़ा सा अलर्ट रहने की आज के लिए आपका लखी कलर है पॉपल और लखी नमबर है फोर तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और राशी फल के सिलसले में बात करेंगे ग्यार की राशी कुम्ब की यानि कि अक्वारियन्स आज अक्वारियन्स पूरे दिन खुश मिजाज रह सकते हैं आपके परिवार में सुख और शान्ती का निवास रह सकता है आपके आसपास के लोग आपके तजूर्वे का पूरा लाव उठाएंगे और आपसे राए मश्वरा भी करेंगे आज भगवान आपके साथ हैं आज अपने बॉस के साथ जादा मील जूल बढ़ाएं फाइदा ही फाइदा मिलेगा आपको आज के लिए आपका लखी कलर है मजिन्टा और लखी नमबर है टू तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बारवी राशी मीन यानि पाइसिंस की आज आपके चारों तरह बहुत ही सुख़द और मधूर माहौल बना रहेगा इससे आपका बिहीवियर जो है वो पॉजिटिव और मधूर बना रहेगा आर्थिक स्थिती फैनेशल कंडिशन जो आपकी बहुत मजबूत बन जाएगी दोस्तों की तरफ से सहीयोग भी मिलेगा उनकी सलहा से काम में सफलता भी मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नमबर है वन तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी आपका भविश्य बताने के लिए आपकी राशी का भविश्य बताने के लिए तब तक के लिए कमल लंदलाल को इजाज़त दीजिए आपका दिन शुब हो, मंगल मैं हो और इसके सासर एक खास बात और अगर आपको कोई परेशानी है, कोई समस्या है कोई ऐसी परेशानी है जिसका हल आप नहीं खोच पा रहा है तो मुझे जो आप वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें और अपना फोन में लिखना बिल्कुल भी न भूलें मैं आपको सीधे संपर करूगा और सबसे ज़रूरी बात हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब और शेर करना बिल्कुल भी न भूलें नमस्कार